So hello everyone, welcome back to my channel Sumod Science. और आज काफ़ी दिन बाद मेरी तबीयत नहीं ठीक थी तो वीडियोस नहीं पढ़ पाई हैं, पर अब वापस से वीडियोस पढ़ती रहेंगी। आज NCERT class 8 chapter 7 के conservation of plants and animals की एक्सरसाइज का पार्ट 1 करेंगे, बट इसमें 5 क्वेश्चन तक मैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूंगी ताकि आपको आराम से चीज़ें समझ में आए। सेकेंड पार्ट जस्ट इसके बाद ही अपलोड कर दूंगी। ओके, सो अगर आपको वीडियो पसंद आए और आपको इससे वैल्यू मिले तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो जैसे ही आपके पास आए आपको तुरंत ही नोटिफिकेशन आ जाए। ओके, सो सबसे पहले इसको थोड़ा नए तरीके से ताकि चैप्टर भी आपको समझ में इसी में आ जाए और एक्सरसाइज भी इसी में हो जाए, ठीक है। सो सबसे पहले बात करेंगे कि कुछ आपको क्वेश्चंस दिए हुए हैं, आपके फिल इन the blanks हैं जो आपके एग्जाम में आपसे पूछी जाएंगी। सो आपको इसको सबसे पहले अच्छे से समझ लेना ताकि यही आपको याद हो जाए कि क्यों आंसर है, ठीक। तो इसके लिए आपको सबसे पहले समझना होगा कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आखिरकार होती क्या है, ठीक है। वाइल्ड लाइफ ही नाम है इसका, ठीक है। वाइल्ड लाइफ, वाइल्ड लाइफ मतलब क्या होती है? वाइल्ड एनिमल्स जो होते हैं वहाँ लाइफ, वाइल्ड जगह यानी फॉरेस्ट की जगहों पर क्या लाइफ होती है, वहाँ पे एनिमल्स होते हैं, प्लांट्स होते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। लेकिन सिर्फ और सिर्फ वाइल्ड एनिमल्स कहे जाते हैं, तो वाइल्ड एनिमल्स की जो लाइफ है वहाँ पर प्रोटेक्ट की जाती है। तो ऐसे एरिया, फॉरेस्ट के वो एरिया को जो हम प्रोटेक्ट करते हैं, हम का मतलब है गवर्नमेंट प्रोटेक्ट करती है ऐसे एरिया को जहाँ एनिमल्स रहते हैं, उस एरिया में एनिमल्स को फुल प्रोटेक्शन दी जाती है। जो एनिमल्स हैं जैसे आपके टाइगर, एलिफेंट, ये सब जगह अगर जिस जगह पर भी रहते हैं उनको पूरी प्रोटेक्शन दी जाती है कि वो कहीं किसी भी तरह से डिस्टर्ब ना हो। उनका हैबिटेट यानी जहाँ वो रहते हैं, जंगल उनकी जो है वो हैबिटेट है, जैसे आप अपने घर में रहते हैं वैसे ही जंगल उनका क्या है, हैबिटेट है, ठीक है, हैबिटेट उसे कहते हैं। सो, ऐसे एरियाज़ जहाँ पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उसे कहते हैं जहाँ प्रोटेक्शन यानी गवर्नमेंट जो है वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है उन एनिमल्स को ताकि वो बिल्कुल डिस्टर्ब ना हो और अपने हैबिटेट में बहुत खुशी से रहें, ठीक है। वहाँ पर क्या होता है कि किलिंग, ठीक है, और कैप्चरिंग यानी एनिमल को आप पकड़ नहीं सकते, शिकार नहीं कर सकते ऐसी जगहों पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, और ये सब प्रोहिबिटेड होता है और इवन ये पनिशेबल होता है लॉ से, यानी कि आपको क्या है सज़ा मिलेगी अगर आप ऐसा करते हुए पाए जाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आपको पता होगा कि काला हिरण केस में सलमान खान जो है वो, आ, उनको, उनके ऊपर केस चल रहा था और वो केस इसीलिए चल रहा था क्योंकि उन्होंने क्या किया था, शिकार किया था और किसका किया था, काले हिरण का, जो कि क्या है गैर कानूनी है, ठीक है। आप बात समझ गए होंगे कि ऐसी किसी भी जगह पर आप शिकार जानवर का नहीं कर सकते हैं, ठीक है। Areas where animals are protected from any disturbance to them, और उनके हैबिटेट को हम करते हैं। अब सवाल कभी-कभी ये उठ जाता है आपके दिमाग में, हर डाउट क्लियर होना चाहिए कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो हैं, नेशनल पार्क भी आपने सुने, आप घूमने जाते हैं, ठीक है, तो इनमें इनमें क्या अंतर है। इसके लिए मैंने आपको wild life sanctuary, biosphere reserve की भी बात होती है और नेशनल पार्क की भी बात होती है। आखिरकार इनमें अंतर क्या है, तो आप ध्यान रखिए कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में केवल और केवल जो है वो एनिमल्स, इंसेक्ट्स और बर्ड, यानी कि सिर्फ जानवर। फॉरेस्ट में देखिए बहुत सी चीज़ें रहती हैं, लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ हम एनिमल्स को प्रोटेक्ट कर रहे हैं उस जगह पर, वहाँ पर कुछ इंसेक्ट्स हैं, बर्ड्स को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के कैटेगरी में आता है।
बायोस्फीयर का मतलब देखिए, बायो का मतलब होता है लिविंग थिंग, कोई भी चीज़ क्या है जो लिविंग, ठीक है। अगर हम पूरे के पूरी बायोडाइवर्सिटी यानी वहाँ प्लांट्स को भी कर रहे हैं, एनिमल्स को भी प्रोटेक्ट कर रहे हैं, प्लांट्स इसमें नहीं है, वाइल्ड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में प्लांट्स नहीं है, लेकिन यहाँ प्लांट्स भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं फॉरेस्ट में, ठीक है। और क्योंकि कुछ प्लांट्स हैं जो सिर्फ फॉरेस्ट में पाए जाते हैं, जो कि बहुत ही उपयोगी होते हैं, सो हमें यहाँ प्लांट्स भी यानी सारी जितनी भी इंसेक्ट्स, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, जितने भी छोटी सी छोटी आप अब जानते हैं लिविंग थिंग्स में प्लांट्स, एनिमल्स, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, इन सबको जब इंक्लूड कर लिया जाता है तो वो बड़ी सी चीज़ हो जाती है जहाँ प्रोटेक्शन मिल रही है, वो बड़ा सा फॉरेस्ट जहाँ गवर्नमेंट पूरी प्रोटेक्शन रखती है, वो बायोस्फीयर रिजर्व कहलाता है, ठीक है। और नेशनल पार्क क्या होते हैं, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ फ्लोरा फौना का मतलब होता है, फ्लोरा मतलब जो प्लांट्स वगैरह हैं और जो फौना का मतलब है जो एनिमल्स वगैरह हैं, इनको मैं अभी बताऊंगी भी फ्लोरा फौना में, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, फ्लोरा का मतलब होता है फॉरेस्ट में जो जो प्लांट्स वगैरह हैं और फौना का मतलब होता है फॉरेस्ट में जो, जो एनिमल्स वगैरह हैं उनको प्रोटेक्शन देना। इसके अलावा लैंडस्केप यानी कि पूरे लैंड के एरिया को भी, और यहाँ देखिए यहाँ नॉन लिविंग चीज़ भी आ गई, कोई भी हिस्टोरिकल ऑब्जेक्ट है वो भी अगर प्रोटेक्ट हो रहा है उस एरिया में तो उसे नेशनल पार्क का दर्जा दिया जाता है। उम्मीद है आपको ये बात समझ में आ रही है। तो ये क्या है, थोड़ा लेस रिस्ट्रिक्टेड है, यानी यहाँ पर जो आसपास के लोग हैं उन्हें थोड़ी बहुत चीज़ें अलाउ हैं, थोड़ा जंगल वंगल में जाना अलाउ है। यहाँ पर रिस्क बायोस्फीयर में उससे थोड़ा कम है, आ, मतलब उससे थोड़ा ज़्यादा है वाइल्ड लाइफ से, पर नेशनल पार्क से, लेकिन नेशनल पार्क में रिस्ट्रिक्शन बहुत ज़्यादा हाई होती है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। बहुत कम लोग ये जानते हैं wild life sanctuary, biosphere reserve और नेशनल पार्क में क्या अंतर होता है। उम्मीद आपको ये बात समझ में आई होगी। लेकिन आंसर में आपको ये समझ में आ गया कि सिर्फ अगर एनिमल और इंसेक्ट की प्रोटेक्शन हो रही बर्ड की, तो वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की कैटेगरी में आता है। इतनी बात अगर आपको समझ में आ गई है, ठीक है, तो आप तुरंत ही क्वेश्चन की ओर चलें, ठीक। आपके फिल इन द ब्लैंक्स में क्या कह रहा है कि वो प्लेस बताइए जहां एनिमल्स प्रोटेक्टेड हैं इन देयर नेचुरल हैबिटेट। सिर्फ उसने क्या बोला कि जहां एनिमल्स प्रोटेक्टेड हैं, यहाँ कहीं पर भी ऐसा नहीं बोला कि पूरी की पूरी बायोस्फीयर को इन्होंने प्रोटेक्ट किया हुआ है, इस कारणवश यहाँ पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आएगा। अगर यहाँ पर पूरा बायोस्फीयर प्रोटेक्ट हो रहा होता तो आपका आंसर क्या होता, आपका आंसर होता बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एनिमल है, इसलिए इसका आंसर क्या है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या सेंचुरी, ठीक है। बात समझ में आई आपको। नेक्स्ट आपकी बात करें, ठीक है, यहाँ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है पूरा आंसर, ठीक। नेक्स्ट बात करें, species found only in a particular area are known as. इसका आंसर पाने के लिए सबसे पहले आपको चलना होगा, अभी ये एक चीज़ मैं दिखाऊंगी आपको, इसकी चिंता मत करिए, एंडेमिक स्पीसीज पे, ठीक है। एंडेमिक स्पीसीज की बात करें तो एंडेमिक स्पीसीज क्या होते हैं, वो स्पीसीज, एंडेमिक स्पीसीज आपको कुछ रटने की जरूरत नहीं, आपको सिर्फ समझना है, ठीक है, जो एक पर्टिकुलर एरिया में ही पाए जाते हों, ठीक है, जो नेचुरली उस जगह पर पाए जाते हों, ठीक है। Endemic species are those species of plants and animals which are found exclusively in a particular area.
यानी कि वो उसके अलावा जैसे आपको बताएँ कि जैसे राजस्थान में आपको कैमल मिलते हैं या कैक्टस मिलता है, ठीक है, ये आपको पर्टिकुलरली राजस्थान में मिलता है, आप और किसी जगह पर उसको नेचुरली नहीं पाते हैं, दे आर नॉट नेचुरली आपको फाउंड नहीं होते हैं एल्सवेयर। ऐसे पर्टिकुलर टाइप ऑफ एनिमल को और प्लांट को हम बोलेंगे कि ये इस जगह का एंडेमिक टू अ जोन है, यानी कि ये एंडेमिक प्लांट है, ये आपको हर जगह नहीं मिलेगा। जैसे कैक्टस राजस्थान में, वैसे ही हम बात करेंगे तो फॉरेस्ट वगैरह में भी कुछ प्लांट्स होंगे जो उसी पर्टिकुलर एरिया में मिलेंगे, उसी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में मिलेंगे, जिससे हम पता कर पाते हैं कि हाँ ये इसी जगह मिलते हैं। तो फिल्म से आपने देखा होगा कि ये इसी जगह पे है तो यहीं से उसने लिया होगा, विलेन ने इस जगह पर ये प्लांट जहरीला मिलता है, आपने ऐसा देखा होगा, ठीक है। तो ये एंडेमिक स्पीसीज उस पर्टिकुलर एरिया में वो स्पीसीज, वो प्लांट या वो एनिमल कहलाता है जो उसी जगह पर आपको मिले और कहीं पर नेचुरली ना मिले। ऐसे तो अब ले जाओ अलग बात है, ठीक है। सो एंडेमिक स्पीसीज वो कहलाते हैं। सो यही आपका क्वेश्चन था। क्वेश्चन क्या था आपका? क्वेश्चन में था कि species found only in a particular area, जो स्पीसीज सिर्फ उसी पर्टिकुलर एरिया में पाए जाते हैं उनका आंसर क्या होता है? एंडेमिक स्पीसीज, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे तो आप जो है वो माइग्रेटरी बर्ड्स का ध्यान सुना होगा। तो माइग्रेटरी बर्ड्स क्या होते हैं आप देखिए। माइग्रेटरी बर्ड्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, माइग्रेशन का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करना, यानी जो पहले जहाँ रहते थे वहाँ से माइग्रेट होकर आपने आ, आ, क्या उसे कहते हैं सुना होगा कि कुछ बर्ड्स जो होती हैं वो एक पर्टिकुलर एक जगह से दूसरी जगह पर हर सीज़न क्या करती हैं, फ्लाई कर जाती हैं। क्यों? क्योंकि जिस जगह पर वो मान लीजिए रह रही हैं, ठीक है, उस जगह की जो कंडीशन है वो अब उनके लिए सुटेबल नहीं है, ठीक है। मान लीजिए बहुत ज़्यादा क्या है कि जाड़ा है और वो जो बर्ड है वो उस जाड़े को बर्दाश्त नहीं कर सकती, तो वो दूसरी जगह निकल लेगी जहाँ थोड़ी गर्म जगह है, तो इसलिए वो इस अपने सुटेबिलिटी के हिसाब से जगह को चेंज करती रहती हैं। तो migratory birds fly to far away areas everywhere during a particular time पर ही करती हैं। क्यों करती हैं? क्लाइमेटिक चेंज की वजह से, यानी क्लाइमेट में चेंज हो रहा होता है, अब उनकी बॉडी उसके लिए सुटेबल नहीं है। आप मुझे उम्मीद है समझ में आएगी। यानी कि क्लाइमेट में जैसे ही चेंज होता है तो कुछ बर्ड्स क्या करती हैं, उनकी बॉडी उस क्लाइमेट में नहीं रह सकती, इसलिए वो तुरंत ही तुरंत ये नेचुरली करती हैं कि वो नेचुरली चली जाती हैं दूसरी जगह पर। They fly for laying eggs as the weather their natural habitat becomes, क्योंकि उनका जो अब उनको क्या है अपने एग्स देने हैं और जो हैबिटेट जहाँ वो रह रही हैं उस समय वो बहुत ज़्यादा कोल्ड हो चुका है और उनके लिए इनहॉस्पिटेबल, यानी कि वो वहाँ रहने योग्य नहीं रह रहा है, ठीक है। Birds who cover long distance, वो सारी बर्ड्स जो बहुत लंबी डिस्टेंस को तय करती हैं, जो अनदर जगह पर पहुँच जाती हैं, उन सारी बर्ड्स को माइग्रेटरी बर्ड्स कहते हैं। पिक्चर के तौर पे आप देखे होंगे ऐसे बर्ड्स एक साथ अपना ग्रुप बनाकर एक जगह से दूसरी जगह तुरंत तुरंत चली जाती हैं। तो ये माइग्रेटरी बर्ड्स की आपको ये पिक्चर भी दिखा दी गई है, ठीक है। सो यहाँ पर यही सवाल पूछा गया है कि माइग्रेटरी बर्ड्स फ्लाई करती हैं फार अवे प्लेसेस, क्यों करती हैं? क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा होता है इसकी वजह से। उम्मीद है आपको ये बातें समझ में आई होंगी और ये अब आप आंसर खुद लिख सकते हो। पहला था कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जहाँ एनिमल्स को सिर्फ प्रोटेक्शन मिलती है उसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहते हैं। जो स्पीसीज़ में पर्टिकुलर एरिया में ही मिलती है उसे एंडेमिक स्पीसीज़ कहते हैं। और माइग्रेटरी बर्ड्स जो क्या करती हैं, एक जगह से दूसरी जगह फ्लाई करती हैं क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा होता है।
नेक्स्ट बात करेंगे तो आपके जो बुक है उसमें पचमढ़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी दिखाई गई है जो कि मध्य प्रदेश में है। ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है और या इसी के अंदर नेशनल पार्क भी है और इसी में बायोस्फीयर रिजर्व भी है, ठीक है। एरिया बड़ा, नेशनल, नेशनल पार्क सबसे बड़ा, फिर उसके बाद इसमें क्या आती है biosphere reserve and then wild life sanctuary. अब इसके अंदर देखिए कौन कौन से जानवर हैं जिनकी प्रोटेक्शन का ध्यान रखा गया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में, क्योंकि वहाँ से एनिमल्स का ध्यान दिया जाता है। तो ये देखिए ब्लैक बक, काला हिरन जिसकी बात की थी, ठीक है, वाइट आइड बग, ये आप नेचुरली नहीं देखते, इस जगह पर बहुत ज़्यादा प्रोटेक्शन के साथ इनको ताकि आराम से रह सके, ठीक है। Golden cat, pink headed duck आपने देखी नहीं होगी, यहाँ पर आप लोग डायरेक्ट दर्शन कर लीजिए, ठीक है। घड़ियाल, ठीक, घड़ियाल के बाद बात की जाए तो ये रहा आपका क्रोकोडाइल, ठीक है। अच्छा, क्रोकोडाइल और घड़ियाल में आप अंतर देख लीजिए। और देखिए एशिया का जो घड़ियाल होता है उसमें जो आप एलिगेटर, ठीक है, इंग्लिश में एलिगेटर बोलते हैं, जो घड़ियाल होता है उसका ये देखिए शेप बिल्कुल नॉर्मल जो एलिगेटर्स होते हैं उनसे थोड़ा सा अलग है इंडियन घड़ियाल का, ये देखिए, ठीक है। तो ये एलिगेटर ही कहलाते हैं। और क्रोकोडाइल, अंतर जो होता है क्रोकोडाइल और एलिगेटर में वो आपको थोड़ा सा आप देखोगे तो इनका जो शेप होता है जो क्रोकोडाइल का वो थोड़ा यू शेप्ड में आता है, आप देखो थोड़ा यू शेप्ड में चलता है, लेकिन जो इनका होता है वो थोड़ा सा ऐसे वी शेप्ड को लेता है, ठीक है, एलिगेटर्स का जो होता है। सो क्रोकोडाइल हो गए, पाइथन हो गए, ठीक है, ये सब की प्रोटेक्शन इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में होती है। रिनोसोर्स हो गए, ठीक है। सो अब नेक्स्ट हम चलते हैं differentiate between the following wild life sanctuary and biosphere reserve, ठीक है। इसमें बोला गया है कि आप डिफ्रेंशिएट करो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और बायोस्फीयर रिजर्व। अब आप अच्छी तरह से जानते हो, मैंने आपको पहले ही बता दिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और बायोस्फीयर रिजर्व में क्या अंतर है, ठीक है। तो ये वो एरिया है जहाँ पर एनिमल्स को प्रोटेक्ट करते हैं सारे पॉसिबल डेंजर से कि उनकी हंटिंग ना हो, और habitat is also conserve in this area, और उनके जगह को भी पूरी तरह से प्रोटेक्ट किया जाता है। बायोस्फीयर रिजर्व उससे लार्ज प्रोटेक्टेड एरिया है फॉर दी पूरी की पूरी बायोडाइवर्सिटी अगर ले लें, यानी कि प्लांट्स, एनिमल्स और हम क्या ले लें माइक्रो ऑर्गेनिज्म, पूरी बायोडाइवर्सिटी। बायोडाइवर्सिटी का मतलब है हर चीज़ जो है, डाइवर्सिटी का मतलब ये है कि अलग अलग चीज़ें सबको प्रोटेक्ट करने का काम बायोस्फीयर रिजर्व कहता है, ठीक है। इट प्रो, लेकिन सब लिविंग थिंग्स को, ठीक है। It provides protection suitable living condition to a wild animals को करता है। और ये देखिए प्लांट्स, एनिमल्स, माइक्रो ऑर्गेनिज्म, इन सबको कंजर्वेशन प्रोवाइड कराता है, इन सबको protection. Pachmarhi sanctuary is a wild life sanctuary और पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व जो है वो पॉपुलर बायोस्फीयर, इसी के अंदर दोनों है, और ये बायोस्फीयर रिजर्व है और ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। तो इसमें मुझे नहीं लगता कोई बहुत बड़ी बात है जो आपको समझ में नहीं आई होगी। नेक्स्ट बात करते हैं, अंतर मैंने बता दिया था। नेक्स्ट अंतर जो इसमें पूछा गया था आपसे, दिखा देते हैं क्वेश्चन में ही। नेक्स्ट जो अंतर है वो है ज़ू और आपको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। अब आप ज़ू में भी जानवर देखते हो और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में भी आप जाके जानवर देखते हो, ठीक है, लेकिन अंतर क्या है? ज़ू में क्या होता है, जो फैसिलिटी एनिमल्स को दी जाती है वो क्या होती है, ज़ू में हमको जानवर एक तो बंद रहते हैं और उनको जो फॉरेस्ट बहुत छोटी सी जगह पर उनको बंद कर दिया जाता है और फॉरेस्ट जैसी आर्टिफिशियल चीज़ें दिखाई जाती हैं, पेड़ है दे दिया और वो मतलब नेचुरली वो वहाँ पर फॉरेस्ट वाली फीलिंग नहीं ले सकते, वो फ्री नहीं होते बेचारे एनिमल्स, ठीक है। तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में लेकिन ऐसा होता है कि हम उस उनके एरिया में जाते हैं, वहाँ पर जाते हैं और घूम के आते हैं, राइट। एक गाड़ी मिलती है हमें और वहाँ पर जाते हैं, हम उनके एरिया में जाते हैं, ना कि वो हमारे एरिया में आके एक एग्जीबिशन की तरह लगे। तो ज़ू में क्या एग्जीबिशन की तरह लगते हैं, उनको एक हम आर्टिफिशियल हैबिटेट प्रोवाइड करते हैं, रियल फॉरेस्ट में वो नहीं रहते, पर यहाँ रियल फॉरेस्ट में रह रहे होते हैं। It conserve the natural habitat को हम कंजर्व करते हैं, ठीक है। एनिमल तो यहाँ ज़रूर आ जाता है बट वो नेचुरली वहाँ पर नहीं रहता। उम्मीद है ज़ू और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में इसमें अंतर आप अच्छी तरह देख लें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें, एग्जाम में लिखेंगे बेहतर नंबर मिलेंगे आपको, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट जो है आपका अंतर जो पूछा गया है आपसे, वो पूछा गया है कि इंडेंजर्ड और एक्सटिंक्ट स्पीसीज में क्या अंतर है, ठीक है। इंडेंजर्ड स्पीसीज एक कहलाती है और एक एक्सटिंक्ट स्पीसीज कहलाती है। तो यहाँ देखिए, अच्छा इंडेंजर्ड स्पीसीज से आप ये अंतर समझिए कि इंडेंजर्ड स्पीसीज वो होती है जो डेंजर में है। इससे नाम समझिएगा कि जो अभी डेंजर में है, लेकिन एक्सटिंक्ट का मतलब है कि पूरी तरीके से अब गायब हो चुकी है, अब आपको कभी नहीं मिलेगी। एग्जाम्पल के तौर पे हमने सुना है कि डायनासोर्स यहाँ पर रहते थे हमसे पहले, ठीक है। जब हमने सुना है कि डायनासोर्स हमसे पहले आते थे, तो आज आपको कहीं डायनासोर दिखते हैं कि अगर वो होते तो शायद हम नहीं होते, ठीक है। सो क्या होता है कि एक्सटिंक्ट हो चुकी है। तो ऐसे कई जानवर हैं जिनका ख्याल ना रखने की वजह से उनको आज हम प्रोटेक्शन इसलिए बाकियों को दे रहे हैं क्योंकि हर एक स्पीसीज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, हम सब एक दूसरे पर डिपेंडेंट हैं, ठीक है। वो हमें पता चले या ना पता चले, हम सब हैं, तो हमें सबको रखना है और सब वहाँ पर नेचर में योगदान दे रहे हैं, ठीक है। तो एक्सटिंक्ट स्पीसीज़ तो बिल्कुल तरह गायब हो गई हैं, पर इंडेंजर्ड स्पीसीज़ जो अभी डेंजर यानी बहुत कम मात्रा में बची हैं, पर क्या है अभी बची हैं तो हम बचा सकते हैं, ठीक है। तो it is a population of species that is on verge of becoming extinct, यानी कि एक्सटिंक्ट होने की कंडीशन में है पर अभी एक्सटिंक्ट हुई नहीं है, ठीक है, हम बचा सकते हैं। जैसे कि ब्लू व्हेल धीरे धीरे ख़त्म होती जा रही है तो इन्हें बचाना है। आपने सुना होगा टाइगर्स का, आपने बहुत ज़्यादा सुना होगा कि टाइगर्स को प्रोटेक्शन दिया जा रहा है कि टाइगर खत्म हो जा रहे हैं। अब इंडिया में थोड़े से ग्रो किए हैं बट अभी भी अमाउंट कम है और वर्ल्ड में तो बहुत ज़्यादा कम है। लेपर्ड की बात करें, ये भी बहुत कम मात्रा में, ये इंडेंजर्ड स्पीसीज है बट पूरी तरह खत्म नहीं है, आपने देखे हुए हैं। एक्सटिंक्ट स्पीसीज में आपने डोडो का नाम सुना होगा, पैसेंजर पिजन एक्सेट्रा क्या है, ये एग्जाम्पल है एक्सटिंक्ट स्पीसीज के, ये अब आपको देखने को कभी भी नहीं मिलेंगे, यानी ये अब विलुप्त हो चुके हैं, ठीक है। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आई होगी, डिफरेंस समझ में आया होगा, ठीक है। नेक्स्ट फ्लोरा एंड फौना मैंने आपको पहले ही बता दिया। फ्लोरा मतलब होता है कि जो प्लांट्स हैं फॉरेस्ट के, फॉरेस्ट के जो फ्लोरा एंड फौना उनको कहते हैं, उनके प्लांट्स और एनिमल्स को एक दूसरी लैंग्वेज में फ्लोरा एंड फौना कहते हैं, ठीक है। So it refers to all living plants. देखिए फ्लोरा को कहते हैं सारे लिविंग प्लांट्स जो पर्टिकुलर एरिया में है, जितने भी लिविंग प्लांट्स उन्हें फ्लोरा कहते हैं, और फौना उस पर्टिकुलर एरिया में जितने एनिमल्स हैं उन्हें कहा जाता है, ठीक है। जैसे कि जो पचमढ़ी बायो, बायोस्फीयर रिजर्व में जो प्लांट्स हैं, साल, टीक, मैंगो एटसेट्रा जो है, ये सारे के सारे क्या हैं, आपकी बुक में फोटोज़ दी हुई हैं, उनको अच्छी तरह देख लीजिएगा। सो ये पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व के हैं ncert में, ठीक है। और leopard, wolf, wild dog etcetera क्या है, फौना है पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व के, ठीक है।
उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी। नेक्स्ट बात करेंगे तो ये सारे डिफरेंसेस हो गए हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कि discuss the effect of deforestation on the following, ठीक है। अब डिफॉरेस्टेशन क्या होता है और इसका इफेक्ट क्या होता है वाइल्ड एनिमल्स में, इन्वायरमेंट में, विलेजेस में, इन सब में क्या अंतर होता है। तो आपको पता है डिफॉरेस्टेशन क्या होता है, प्लांट्स का फॉरेस्ट में ट्रीज के कटने को ही क्या कहते हैं, डिफॉरेस्टेशन। जो कट रहा है, आखिरकार उसके कटने पर क्या क्या इफेक्ट हो रहा है। सो डिफॉरेस्टेशन क्या is the removal of trees और अदर वेजिटेशन उस एरिया से। किसके लिए डिफॉरेस्टेशन आखिर प्लांट्स करते क्यों हैं? इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए, जैसे कि हमें पेपर चाहिए और क्या चाहिए, बहुत सी चीज़ें हैं जो हमें प्लांट से मिलती हैं, फर्नीचर चाहिए, सब इंडस्ट्रियल पर्पस से। एग्रीकल्चर पर्पस से कभी कभी क्रॉप हमको उस जगह उगानी तो पेड़ ही काट दे रहे हैं, ठीक है। और बहुत सारे पर्पसेज हैं जिसके लिए पेड़ काट दिए जाते हैं। तो इससे क्या होता है, इसको डिफॉरेस्टेशन कहते हैं, पर इसके बहुत ही ख़राब इफेक्ट्स हैं, ठीक है। सबसे पहला इफेक्ट अगर बात की जाए तो ऑन वाइल्ड एनिमल्स है, ठीक है। वाइल्ड एनिमल्स में क्या फ़र्क पड़ता है, वाइल्ड का मतलब जो जंगल में रहते हैं एनिमल्स, उनमें क्या होता है, ट्रीज़ जो हैं और अदर वेजिटेशन वो हैबिटेड है, वो घर है बहुत सारे जानवरों का, ठीक है। अगर उनके हैबिटेट यानी कि वाइल्ड एनिमल्स के हैबिटेट को आप डिस्ट्रॉय कर रहे हो, अगर आप पेड़ काट रहे हो यानी कि वाइल्ड एनिमल के घर को आप डिस्ट्रॉय कर रहे हो, तो क्या होता है ऑटोमेटिकली इनके नंबर्स क्या होंगे, डिक्लाइन हो जाएंगे, ठीक है। उनका हैबिटेट ही ख़राब हो, जहाँ आप रहते हो वो ख़राब कर दोगे, धीरे धीरे वो हैबिटेट ख़राब हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ठीक है। इसलिए वाइल्ड एनिमल्स पे क्या फ़र्क पड़ता है, उनके हैबिटेट को आप ख़राब करते हो, इसलिए ऑटोमेटिकली क्या होता है कि कुछ जो है वो उसी हैबिटेट में रह पाते हैं, उस प्लांट को खा कर जिंदा है कुछ, ठीक है, कुछ प्लांट्स को ही खा के जिंदा है और आप प्लांट्स ले जा रहे हो, ठीक है, उस जगह पर वो रहते हैं, उस जगह सुटेबल कंडीशन है उनकी, तो वो क्या होगा, वाइल्ड एनिमल्स को इफेक्ट करेगा, ठीक है। तो पहला तो ये हो गया। दूसरा है कि इन्वायरमेंट में क्या फ़र्क पड़ता है, तो आपको पता है कि इन्वायरमेंट में प्लांट्स का योगदान क्या होता है। इन्वायरमेंट में अगर आप प्लांट काट रहे हो तो इनका एब्जॉर्ब, ये सी ओ टू एब्जॉर्ब करता है एटमॉस्फेयर से फोटोसिंथेसिस के लिए, लेकिन अगर आप प्लांट ही डिस्ट्रॉय कर दोगे तो सी ओ टू एटमॉस्फेयर में बढ़ जाएगा, क्योंकि सी ओ टू जो ले रहा है वो तो ले ही नहीं रहा है प्लांट्स, ठीक है। और क्या होगा कि सी ओ टू की एक खास बात होती है कि ये हीट को ट्रैप कर लेता है, जो हीट है उसको टैप, टैप कर लेता है, जिससे क्या होता है ग्लोबल वार्मिंग यानी कि जो अर्थ है वो गर्म हो जाएगी, ग्लोबल वार्मिंग शुरू हो जाएगी। और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से क्या होगा कि टेम्परेचर जो है वो आपके अर्थ का बढ़ जाएगा, और ये टेम्परेचर वाटर साइकिल को, जो नेचुरल वाटर साइकिल है, आपने पढ़ी होगी वाटर साइकिल, वाटर साइकिल को डिस्टर्ब करेगा। वाटर साइकिल को जो डिस्टर्ब करता है उससे क्या होता है कि रेनफॉल पैटर्न जो है वो डिस्टर्ब, क्योंकि आपको पता है वाटर साइकिल रेनफॉल के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो अगर वाटर साइकिल आपकी इफेक्ट करेगी तो आपका रेनफॉल पैटर्न, और इससे क्या होगा कि फ्लड और ड्रॉट, सूखा भी पड़ सकता है एक जब ज़रूरत है पानी की, और अचानक से बाढ़ भी आ सकती है। तो ये सारे कारण क्या है, इन्वायरमेंट पे इफेक्ट डालेंगे। तो यानी प्लांट ने सी ओ टू एब्जॉर्ब नहीं किया तो सी ओ टू एटमॉस्फेयर में ज़्यादा हो जाएगा, सी ओ टू ज़्यादा हीट लेता है और हीट से क्या करेगा, ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग से क्या होगा, नेचुरल वाटर साइकिल ख़राब होगी, उसका डिस्टर्ब होगा पैटर्न, जिससे रेनफॉल का पैटर्न ख़राब होगा और जिससे क्या होगा, फ्लड, बाढ़ और सूखे की कंडीशन आ जाएगी। विलेजेस की अगर बात करें तो विलेजेस में क्या होता है कि रूट्स जो होते हैं प्लांट्स के, देखिए प्लांट्स के जो हमने, मैंने आपको अगर बात बताई हो तो जो प्लांट होता है या ट्री होता है उसके जो रूट्स होते हैं वो क्या करते हैं कि वो सॉइल को क्या करते हैं बहुत अच्छी तरीके से पकड़ के रखते हैं, जो सॉइल के पार्टिकल्स उनको पकड़ के रखते हैं। रूट का ये भी काम होता है एक फर्मनेस को प्रो-, प्रोवाइड कराना, ठीक है। अब क्या है कि आप पेड़ काट देते हो तो सॉइल जो कि टॉप लेयर है, जो कि वही क्या होती है न्यूट्रिएंट से भरी होती है, जो आपकी जो सॉइल होती है वही न्यूट्रिएंट से भरी होती है टॉप सॉइल। बाकी नीचे जो रॉकी होता है वो आपका क्या होता है कि, अम, फर्टिल-, फर्टिलाइज नहीं होता है, ठीक है, तो वो फर्टाइल नहीं होता है इतना आपका, सो वो तो आपके लिए बेकार होता है। तो लेकिन जो ऊपर की टॉप सॉइल है वही आपके काम की होती है और उसको पकड़ के रखने का काम प्लांट कहते हैं। जैसे ही आप प्लांट काट देते हो तो ये टॉप लेयर लूज़ हो जाती है, ठीक है, ये जो टॉप लेयर है वो लूज़ हो जाती है। तो रूट्स जो है प्लांट्स के सॉइल पार्टिकल्स को रखते हैं। एब्सेंस अगर प्लांट की तो टॉप लेयर सॉइल का क्या होगा, ईजिली रिमूव्ड हो जाएगा, कि विंड आ जाए या वाटर का फ्लो आ जाए ये सॉइल चली जाएगी। अब डिफॉरेस्टेशन क्या है, इसीलिए सॉइल, इसी को क्या कहते हैं हम, सॉइल इरोजन। सॉइल का, अच्छी सॉइल के न्यूट्रिएंट्स वाली सॉइल का हट जाना उस जगह से, उसे सॉइल इरोजन कहते हैं। जिससे क्या होता है, सॉइल अपना ह्यूमस और लेस फर्टाइल हो जाएगी, और लेस फर्टाइल लैंड क्या करेगा, विलेजेस जो है गाँव वाले हैं लेस फर्टाइल लैंड, तो इसी पर फार्मर तो क्या करते हैं क्रॉप पर डिपेंड करते हैं, उनके लिए फर्टाइल लैंड होना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वो उनको कम फर्टाइल लैंड मिलेगी और फार्मर्स ही अफेक्ट करेंगे तो हम तो अफेक्ट करेंगे ही करेंगे, क्योंकि हमें भी तो टाइमली चीज़ें नहीं मिलेंगी और वहाँ सूखा पड़ जाएगा, डेजर्ट भी वो एक दिन बन जाएगा। बात करें तो शहरों में इसका क्या प्रभाव पड़ता है, तो शहरों की बात करें तो शहरों में वही सेम चीज़ है, शहरों में आप वही चीज़ लिख सकते हैं जो इन्वायरमेंट में पड़ता है, ठीक है। अब देखिए तो डिफॉरेस्टेशन क्या करता है, बहुत सारी नेचुरल कैलामिटीज़ जैसे फ्लड और ड्राफ्ट आ जाते हैं। कैसे कि ये सी ओ टू जो है, सी ओ टू एटमॉस्फेयर में बढ़ जाता है और सी ओ टू एटमॉस्फेयर में बढ़ने से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ती है। ग्लोबल वार्मिंग की वजह से वाटर साइकिल डिस्टर्ब होती है और रेनफॉल का पैटर्न बिगड़ता है, जिससे ड्राफ्ट और फ्लड जैसी कंडीशन आती है। आंसर यही है, अब वो भी इसमें लिख सकते हो जो पीछे लिखा हुआ है, तो ये बिल्कुल सेम है, सिटीज़ में वही फ़र्क है ड्राफ्ट्स और फ्लड का, ठीक है। नेक्स्ट बात करें अर्थ पे क्या है, तो अर्थ पे भी आपको बताएँ तो वही आंसर है कि अर्थ पे भी तो यही काम कर रहा है, ये सब काम हो तो अर्थ पे ही रहा है। फ्लड, डिसर्टिफिकेशन, डिसर्टिफिकेशन की बात करें तो आपकी बुक में दिया डिसर्टिफिकेशन पता है क्या होता है, डिसर्टिफिकेशन होता है कि जो सूखा पड़ने के बाद जो क्रैक नहीं पड़ जाते, आपने देखा होगा जगह पर ऐसे ऐसे क्रैक क्रैक पड़ गए एक सूखी सी ज़मीन में, ठीक है, उसे डिसर्टिफिकेशन कहते हैं। सूखे के बाद जो बिल्कुल टूट टूट सा जाती है जो मिट्टी जैसा, ठीक है। सो ड्राफ्ट आप जानते हो सूखा पड़ जाना, फ्लड यानी कि बाढ़ आ जाना, ये सारे की डिफॉरेस्टेशन में अर्थ में चांसेस है। वही बात है, सी ओ टू एब्जॉर्ब नहीं कर रहा जिससे ग्लोबल वार्मिंग है, वाटर साइकिल जो है वो क्या कर रही है, डिसरप्ट हो रही है, जिससे क्या हो रहा है, रिस्क नेचुरल कैलामिटीज़ बढ़ रही हैं, यही कारण अर्थ का भी है, ठीक है, सब में कारण यही है। अब बात करें तो नेक्स्ट जनरेशन क्या है, तो डिफॉरेस्टेशन अगर इसी तरह बढ़ता रहा तो हमारी जो आने वाली जनरेशन है वो इफेक्ट होगी इस ड्राफ्ट, फ्लड्स और मैनी अदर ग्लोबल प्रॉब्लम से, क्योंकि हमारे बाद तो और तक दिक्कत हो जाएगी नेक्स्ट जनरेशन के लिए। तो हमें क्या करना है, डिफॉरेस्टेशन को रोकना होगा जल्दी से जल्दी। सो नेक्स्ट जनरेशन पे ये इफेक्ट पड़ेगा, ठीक है।
उम्मीद है बात आपको समझ में आई होगी। नेक्स्ट बात करें तो what will happen if, अब क्या क्या होता जाएगा अगर हम ट्रीज काटते जा रहे हैं, ठीक है, the habitat of an animals को डिस्टर्ब कर रहे हैं, टॉप लेयर सॉइल के एक्सपोजर। सेम बात अभी भी पूछ रहा है कि अगर हम ट्रीज को काटते जा रहे हैं तो अगर हम क्या करेंगे, ट्रीज़ को काटते जाएंगे, जैसे नेचुरल, ये क्या है, नेचुरल हैबिटेट है एनिमल्स का, तो उनको कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर रहे हैं किसको, एनिमल्स के हैबिटेट को, जिसकी वजह से क्या है, बायोडाइवर्सिटी के एरियाज पे इफेक्ट पड़ रहा है। यानी कि एनिमल्स के अगर नेचुरल हैबिटेट पे, तो कुछ एनिमल्स तो ऐसे ही मर जाएंगे क्योंकि उनका घर और जो उनकी खाने पीने की चीज़ है वही आप ले जा रहे हो, ठीक है। दूसरी चीज़ क्या है कि इंक्रीज टेम्परेचर में आप क्या कहोगे, वही ग्लोबल वार्मिंग, सी ओ टू के बढ़ने की वजह से वाटर साइकिल और बहुत सारे रेनफॉल पैटर्न गड़बड़ होंगे, जिससे ड्रॉफ्ट की कंडीशन होगी। और क्या होगा कि रिस्क सॉइल इरोजन का, डिसर्टिफिकेशन, जितनी भी नेचुरल कैलामिटीज़ हैं उन सब पे इफेक्ट पड़ेगा। ये आंसर फिर से वही है, कटिंग ट्रीज जो कर रहे हैं, आप सारे आंसर रिपीट कर सकते हो बार बार, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो अगर आप एनिमल्स के हैबिटेट को डिस्टर्ब करोगे तो क्या होगा, एनिमल्स के हैबिटेट को अगर आप डिस्टर्ब कर रहे हो तो क्या है, वो उसको क्या प्रोवाइड करता है, किसी का भी हैबिटेट जो आप जहाँ रहते हो घर में आपको शेल्टर प्रोवाइड कराता है, उसमें आप फूड खाते हो, इसी में वो फूड भी मिलता है, यानी कि आपका हैबिटेट आपका शहर है तो आपको वहाँ खाना भी मिलता है और प्रोटेक्शन भी फुल मिलती है, ठीक है। तो उनको भी यही चीज़ें मिलती हैं फॉरेस्ट के अंदर। लेकिन अगर आप किसी के एनिमल्स के, अ, हैबिटेट को डिस्टर्ब करोगे तो वो फोर्स्ड होंगे, क्या करेंगे कि वो दूसरी जगह पर जाना शुरू कर देंगे खाने की तलाश में। तो कभी-कभी आपने सुना होगा कि जो शेर है वो वहाँ पर आ गया, किसी जगह पर आ गया, किसी शहर में घुसा है, कैसे आ गया, क्योंकि उसको खाने की चीज़ें नहीं मिल रही हैं, आपने चीज़ें उससे ले रखी हैं। तो क्या है कि वो घूमता घूमता टहलता टहलता दूसरी जगह पर आ गया। अब सोचिए कि हिरन जो है वो शेर, शेर को हिरन का शिकार करना, और हिरन का जो खाना है वो पत्ते और ये सब है, ठीक है। वो करते करते शहर पे पहुंचा तो शेर भी पहुंच गया, ठीक है। बात समझ में आई। तो ऐसी चीज़ें होती हैं खाने के इसमें जो वाइल्ड एनिमल्स हैं वो बाहर निकलते हैं, ठीक है। तो यही है कि हम वो हमारे उस पर नहीं, हम उनकी जगह पे जा रहे हैं, इसलिए ऐसा हो रहा है, ठीक है। Animals could get killed by other animals in this process, और इस प्रोसेस में क्या होता है, दूसरे एनिमल्स की भी जान चली जाती है, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये बात आपको समझ में आई होगी कि एनिमल्स के हैबिटेट को इसीलिए ख़राब नहीं करना है। अगर टॉप लेयर एक्सपोज हो जाती है तो यही बात किया है कि अगर टॉप लेयर एक्सपोज हो जा रही है तो हमें क्या है, हम एक्सपोज हो जाते हैं हार्ड और रॉकी नेचर वाले सॉइल पर, ठीक है। ये जो सॉइल होती है, जब ऊपर वाली सॉइल, देखिए कई लेयर्स होती हैं, तो ऊपर वाली सॉइल ही बहुत ज़्यादा फर्टाइल होती है। अब ये सॉइल इरोजन यानी कि विंड या पानी की वजह से जब हट जाती है, क्योंकि पेड़ तो आपने काट दिए जिसको मजबूती से रखता है, ठीक है, तो ये ऊपर वाली सॉइल जो कि थोड़ी रॉकी है, which is hard and rocky in nature, वो ऊपर आ जाती है। वो ऊपर आती है तो ये कम फर्टाइल होती है, लेस ह्यूमस होती है, कंटिन्यूड सॉइल इरोजन वो एक दिन लैंड को क्या करेगा, बैरन और इनफर्टाइल कर देगा, ठीक है। ये हमारा है कि अगर हम ये करते रहे। अब बिल्कुल लास्ट में बिल्कुल, अ, जो फिफ्थ है आपका, वो ब्रीफ में आपको बताना है कि क्या-क्या है। Why should we conserve biodiversity. अब सब आप पढ़ चुके हो कि आपको ये आखिरकार क्यों कंजर्व करनी है बायोडाइवर्सिटी, तो आंसर क्या है, आपको बायोडाइवर्सिटी इसलिए कंजर्व करनी है क्योंकि बायोडाइवर्सिटी का मतलब है कि जितने प्लांट्स, एनिमल्स और माइक्रो ऑर्गेनिज्म उस एरिया में रह रहे हैं, इन सबको प्रोटेक्ट करने का मतलब ये है कि प्लांट्स और एनिमल्स क्या है, डिपेंड हैं एक दूसरे पर। हम और प्लांट्स हों चाहे एनिमल्स में हम लोग भी आ रहे हैं, ठीक है, तो हम सब एक दूसरे पर डिपेंडेंट हैं, ठीक है। This means that the destruction किसी का भी हो तो वो इफेक्ट एक दूसरे की लाइफ पर करेगा, ठीक है, कर ही रहा है, आप देख रहे हो, ठीक है। अगर वहाँ नहीं अच्छा है तो ड्राफ्ट से हम भी चले जाएंगे, हम सूखा पड़ जाए तो भी चले जाएंगे, बहुत ज़्यादा बारिश हो जाए, बाढ़ हो जाए तो वो भी हमारे लिए सब चीज़ें ख़राब है। तो यानी कि हम एक दूसरे पर बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट हैं। हैंस हमें कंजर्व करनी है biodiversity to maintain the balance of the nature, ठीक है। इस सबके आप स्क्रीनशॉट लेकर बढ़िया से लिख सकते हो, आंसर में आपके पास आंसर हो या ना हो, ठीक है, खुद से भी लिख सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं कि protected forest are also not completely safe for wild animals. Why? जो फॉरेस्ट हैं प्रोटेक्टेड वो कम्प्लीटली सेफ वाइल्ड एनिमल्स के लिए क्यों नहीं है अभी भी? क्योंकि इसलिए सेफ नहीं है वाइल्ड एनिमल के, क्योंकि जो आस पास रहते, देखिए ये प्रोटेक्टेड एरिया है लेकिन आस पास भी तो कुछ लोग हैं जो जंगल के आसपास रहते हैं, ठीक है। वो क्या करते हैं कि कुछ रिसोर्सेज के लिए फॉरेस्ट पहुंच जाते हैं, अंदर घुस जाते हैं और वहाँ की उनकी जो ज़रूरत है, ये हक किसका है, उन जानवरों का है। उन जानवरों की चीज़ों को कौन ले जाता है, उन जानवरों की चीज़ों को वो ले जाते हैं रिसोर्सेज से। इससे क्या होता है, वाइल्ड एनिमल्स किल्ड होते हैं। और कभी-कभी वाइल्ड एनिमल्स को क्या करते हैं कि वो लोग मार भी देते हैं, क्योंकि आपको पता होगा हाथी के जैसे दांत हैं तो वो पता है बहुत महंगे बिकते हैं। तो अब अमाउंट ऑफ मनी के लिए मान लीजिए शिकारी कर लिया तो वो भी तो इफेक्ट करेगा इसको, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी। तो ये सब प्रोसेसेस भी यहाँ होते रहते हैं, ठीक। नेक्स्ट बात की जाए, ओके now अब हमें सी पर जो इन्होंने पूछा है उस पर चलते हैं, सी पर, ठीक है। सी पर अगर बात करें, सॉरी ये सी वाला क्वेश्चन नहीं था, यहाँ पर थे हम, ठीक है। अब बोला है कि कुछ ट्राइबल्स जंगल पर डिपेंड करते हैं, कैसे आपसे पूछिए कि कुछ जो ट्राइबल्स है, ट्राइबल्स क्या होते हैं, देखिए जो जंगलों के पास रहते हैं, इंसान ही होते हैं, उनको ट्राइब्स कह देते हैं, ठीक है। तो वो ज़्यादा शहरी, और जैसे हम लोगों को सब पता है ना, हम लोग को गाड़ियाँ और ये कारें और हम लोग बहुत अच्छा खाना और ये सब जो यूज़ करते हैं वो ये नहीं, वो आज भी जंगलों पे जैसे अर्ली मैंस रहते थे वैसे ही रहते हैं, उन्हें ट्राइबल्स कहते हैं। तो ट्राइबल कैसे आज भी पूछ रहा है कि सम ट्राइबल्स डिपेंड जंगल पे कैसे डिपेंड करते हैं, तो आपका आंसर होगा ट्राइबल्स किस लिए डिपेंड है, उनको खाना भी वहीं से मिल रहा है जैसे अर्ली मैंस को मिलता था, फॉडर यानी अपने जानवरों के लिए चारा भी वहीं से मिल रहा है, ठीक है। Fallen branches of trees from forest, और जो ब्रांचेस गिर जाती हैं उससे वो घर वर अपना बनाते हैं, ठीक है। तो इन सब पे ये डिपेंड करता है फॉरेस्ट से, इनकी डेली रिक्वायरमेंट्स की फुलफिल गई, या फिर वो जो लकड़ियाँ गिर जाती हैं उनसे खाना वाना बनाने के लिए चूल्हे पर इसके लिए इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर बात की जाए आपकी जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो इसमें पूछता है कि what are the causes and consequences, क्या कॉज है डिफॉरेस्टेशन, किस कारण होता है, और कॉन्सिक्वेंसेज मतलब उसके क्या रिजल्ट होते हैं डिफॉरेस्टेशन के। रिजल्ट तो आप जान ही चुके हैं और कॉज भी आप जानते हैं, ठीक है। तो फटाफट से फिर भी देख लेते हैं कॉजेज़ क्या है। फॉरेस्ट का मतलब क्या है, क्लियर्ड Forest are clear for accommodating expanding urban area. Forest को क्यों, जंगल क्यों काटा जाता है? जंगल इसलिए काटा जाता है कि अर्बन एरिया, शहरी एरिया को बढ़ाने के लिए, यहाँ मॉल बना देते हैं या कुछ बना देते हैं, उसके लिए फॉरेस्ट को काट देते हैं। और अपनी रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए फॉरेस्ट को में जंगल है वो एक तो पहला कारण ये है कि इसलिए काट दिया जाता है, किस लिए? अर्बन एरिया को बढ़ाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, या अर्बन एरियाज़ की ज़रूरत पूरी करने के लिए, जैसे कि पेड़ काट देता है फर्नीचर्स बनाने के लिए, जिस लकड़ी वकड़ी का हम इस्तेमाल करते हैं, पेपर्स के लिए, ठीक है, इन सब के लिए। फॉरेस्ट को इसलिए भी डिस्ट्रॉय कभी-कभी कर देते हैं कि आसपास के लोग क्या है उस एरिया में अपनी क्रॉप उगाने लगते हैं या कैटल ले जाते हैं, अपने जो पले हुए जानवर हैं, गाय वगैरह बकरी वगैरह, उनको चराने ले जाते हैं, वो भी डिस्टर्ब होते हैं क्योंकि ये उनका हक नहीं, वो वाइल्ड एनिमल्स का हक है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें तो trees are cut down to you use firewood, और किस लिए? फायरवुड के लिए, और ट्रीज़ के तो वुड बहुत सी चीज़ों के लिए काम आते हैं, ठीक है। तो इन सब कारणों की वजह से जो कॉजेज़ हैं डिफॉरेस्टेशन किया जाता है, यानी कि पेड़ काटा जाता है। अब बोला जाए इसकी कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, कॉन्सिक्वेंसेस आप सुन चुके हो कि सॉइल इरोजन होता है, जिससे लेस फर्टाइल हो जाती है लैंड, बायोडाइवर्सिटी का लॉस होता है, फ्लड्स एंड ड्रॉफ्ट्स आ जाते हैं, climatic change due to global warming, ठीक है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है ग्लोबल वार्मिंग के, और वाटर साइकिल भी डिस्टर्ब हो रही है। ये सारे इसके क्या है, कॉन्सिक्वेंसेज हैं। नेक्स्ट जो है आपका चीज़ वो ये है कि what is red data book. देखिए रेड डेटा बुक कुछ नहीं है, वो है कि एक रेड डेटा बुक है जिसमें सारे स्पीसीज लिख दिए गए हैं जो इंडेंजर्ड है। मैंने आपको बताया ना इंडेंजर्ड वो है जो विलुप्त होने की कगार पे हैं, उनको सेव करना है। तो क्या है रेड डेटा बुक वो सोर्स है जिससे हमें पता चलता है, एक इंटरनेशनल लिस्ट है पूरी, इंटरनेशनली यानी कि पूरे वर्ल्ड में जितने भी इंडेंजर्ड्स हैं, सारे इंडेंजर्ड एनिमल्स और प्लांट जो अब नहीं मिल रहे हैं उनकी एक लिस्ट है, उसको हम रेड डेटा बुक कहते हैं। दिस बुक इज़ मेंटेन, और इस बुक को मेंटेन कौन करता है अगर पूछे तो आई यू सी एन यानी international union for conservation of nature and natural resources, ये इसको मेंटेन रखती है। उम्मीद है आपको ये बात समझ में आई होगी। लास्ट आज के लिए जो टॉपिक है वो ये है कि पूछ रहा है what do you understand by the term migration. Migration से आप क्या समझते हैं? तो एक जगह से दूसरी जगह जाने को माइग्रेशन कहते हैं, बट अगर डेफिनेशन के टर्म में बात करें तो migration refers to the movement, एक ऑर्गेनिज्म का, ऑर्गेनिज्म में हम भी माइग्रेशन करते हैं एक जगह से दूसरी जगह पर, ठीक है। और वैसे ही अगर कोई आ, क्या कर रहा है, कोई ऑर्गेनिज्म जो लिविंग है, ठीक है, और a group of organism from its अपने नेचुरल हैबिटेट से, ठीक है, to another place at a particular time every year, जो एवरी ईयर ये काम कर रहा हो उसे माइग्रेशन कहते हैं। Organism migrate from one place to another to avoid inhabitable climatic condition और फ्रॉम ब्रीडिंग, ठीक है, वो उस क्लाइमेटिक कंडीशन पर नहीं रह पा रहे हैं इसलिए यहाँ पर क्या करते हैं, माइग्रेट करते हैं। अच्छा, आपने सुना होगा, सपोज करिए कुछ जगह पर बाढ़ आ जाती है तो उस जगह पर, उस एरिया पे क्या होते हैं, लोग भी क्या करते हैं, माइग्रेट करते हैं, क्योंकि अब उनके लिए उस जगह पर रहना, पानी वानी घरों में भर गया तो उस जगह रहना उनके लिए सुटेबल नहीं है, तो वो क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह चले जाते हैं। उम्मीद है आपको माइग्रेशन वाली बात समझ में आई होगी, ठीक है।
अब क्या है कि मैंने आपको पांच क्वेश्चन कराया क्योंकि थोड़ा बड़ा था एक्सरसाइज और मैंने कोशिश की इसी में आपको समझाने की। देखिए वीडियो थोड़ी बड़ी हो गई है बट फिर भी आपको समझ में आ गई होगी, तो अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को। मैं जल्दी नई वीडियो फटाफट से अपलोड करती जाऊँगी, ठीक है। Thank you so much for watching it.